सु हेलो एविवन आप सभी के याने की फोर्थ समस्टर और सिख समस्टर मतलब कि सेकेंड यर एं थर्ड यर स्टूडेंट्स के जो डेट सिट है ऑफीसल वैबसाइट पर रिलीज कर दे गई है आप चाहें तो चेक कर सकते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप आपको लिंक मिल जाएगा ठीक है तो ऑफीसल वैबसाइट पर एक्सामिनेशन विइंग इस ओफीसल वैबसाइट पर डेट सेट रिलीज कर दे गई है डेट सिट आप यहां पर देख सकते हैं बी यह ओनर्स वी कॉम ओनर्स बीस्टी ओनर्स ब्स्टी प्रोग्राम पर यह जो देट सीट है वो सवल एंसीवेबन सोल के लिए भी स्टूडिंस के लिए है ठीक है तो टाइमिंग वगरा सब कुछ यहां पर मैंसन किया गया है डेट सीट भी प्रोग्राम से बीची स समेस्टर एक्जामिनेशन मैं जून 2022 आगे देखते हैं तो टाइम आफ जो पहले हम अपने देट सीट को देख लेते हैं ठीक है तो 11 माई 2022 11 तरिक से हमारे एक्जाम स्टार्ट हो रहे हैं आपको देख लेना है डाउन्लोड कर लेना है अगर आपको वेबसाइट पर नहीं मिलता है तो इस मतलब मेरा चैनल का टेलिग्राम ग्रूप है वहां पर इसक अब स्टूडेंस के अलग अलग पार्स एसाब से 14 माई के बाद जो है हमारा एक्जाम होने वाला 17 माई को ठीक है जेंड क्लेक्टिव का आप नोट कर सकते हो इसको सत्रा माई के बाद भ़एव एक्जाम होने वाला नेक्सट normais मै 2022 को 12 मैई 2022 को आप नोट डाउन करते 24 माई यानि कि 24 माई 2022 को एक्जाम होने वाला है फिर एक्जाम जो है वो 25 माई 2022 वैडनेस डे को है discipline का second part and फिर है 25 को एक्जाम है and then फिर यहाँ पर 26 माई को भी है फिर 28 माई को है एक्जाम हमें लास्ट डेट देखना है अभी and फिर 30 माई को है 30 माई के बाद भी है 31 माई को भी एक्जाम है फिर 22 मतलब 2nd June 2022 को भी है जून भी पूरा एक महिना cover हो रहा है यहां पर जून में भी एक्जाम है फिर 3rd June को भी एक्जाम है आप अपने course के according उसको चूज कर सकते हैं लास्ट जो एक्जाम है थिंग वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा चेक आउट कर सकते हो और यह डेट सिट रिलेस कर दी गई है 17 pages की है ठीक है इसको चेक आउट कर सकते हो वीडियो के discussion box में आपको टेलिग्राम का ग्रूप मिल जाएगा वहां पर चाहिए तो जोइन कर सकते हो डाउनोड कर सकते हो डाउनोड कर सकते हो एजली एड़ बीए ओनर्स मतलब बीए ओनर्स उच्छी भी आपका semester 4th second का इसका लिंक भी आपको वीडियो के description box में मिल जाएगा और कोई queries रहती है तो आप पूर सकते हो अगर हम बात करें online exam versus offline exam की अभी तक कोई official update नहीं है कि exam जो होंगे वो offline होंगे या online होंगे बट majority जो है वो offline exam 95% chance है कि हमारे exam जो होंगे वो offline mode में ही conductor वाय जाएगे and decision कुछ भी लिया जा सकता है University of Delhi के थुरू हम कुछ कह नहीं सकते हैं but majority जो है वो offline exams की क्योंकि offline exam offline classes start हो गई है so thank you so much for watching this video